हेलो फ्रेंड, मैं सुप्रिया स्वागत करती हूँ आपका decode exam में। फ्रेंड, आज मेडावल हिस्ट्री की एमसीक्यू सीरीज़ में हम सॉल्व करेंगे मुगल साम्राज्य के अंतर्गत हुमायूं और हुमायूं के जिस तरीके से हुमायूं का संघर्ष शेर शाह सूरी से हुआ, तो शेर शाह सूरी से भी संबंधित हम आज की क्लास में प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आज की क्लास में हम अप्रॉक्स 21 प्रीवियस के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और इन क्वेश्चंस के एक्सप्लेनेशन के थ्रू हम इस चैप्टर को भी रिवीजन करने की कोशिश करेंगे। फ्रेंड, जैसा कि हमने अपने मुगल साम्राज्य का जो चैप्टर है वो ऑलरेडी स्टार्ट किया हुआ है और हमने मुगल साम्राज्य के अंतर्गत मुगल वंश के संस्थापक बाबर से संबंधित जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं अभी तक उन सारे प्रश्नों को हम लोगों ने सॉल्व किया है। जिन लोगों ने वो सीरीज़ नहीं देखी है वो भी इस सीरीज़ को देख लें, जिससे कि उनका बाबर से भी संबंधित जो प्रश्न आया है वो भी रिविज़न हो जाए। तो फ्रेंड, आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज का हमारा पहला प्रश्न है, निम्न नामों में से उसे चिन्हित करिए जो हुमायूं के भाइयों में से किसी का नाम नहीं है। देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि हुमायूं के भाइयों के बारे में पूछ रहा है। हुमायूं के जो भाई थे इनमें से वो कौन नहीं है? कामरान, उस्मान, अस्करी, हिंदाल। तो फ्रेंड, ये जो प्रश्न आया था वो यूपी लोअर प्री 2008 में ये प्रश्न आया था। तो देखिए फ्रेंड, इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी कि उस्मान जो था वो हुमायूं का भाई नहीं था। बाकी कामरान हो गया, अस्करी हो गए, हिंदाल जो हो गए वो सब हुमायूं के भाई थे। जैसा कि आप जानते हैं हुमायूं का जो जन्म हुआ था 1508 में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? काबुल में हुआ था। ठीक है, हुमायूं की जो माँ थी, जिनका हुमायूं की जो माँ थी उनका नाम था माहम बेगम। ठीक है, माहम बेगम जो थी वो हुमायूं की माँ थी। बाबर की जब मृत्यु हुई, बाबर ने जैसा हुमायूं, बाबर का सबसे बड़ा पुत्र था और बाबर ने अपने पुत्र हुमायूं से बोला था कि मेरी मृत्यु के बाद मेरे साम्राज्य को अपने भाइयों में बांट लेना। और अपने पिता के बातों के कहे अनुसार जो था हुमायूं ने जो बाबर के साम्राज्य को बांटा, जिसमें बात करें तो कामरान को फ्रेंड, कामरान को देखा जाए तो काबुल और कांधार वाला क्षेत्र मिला था, ध्यान रखिएगा ये सारी चीज़ें। अस्करी की बात करें फ्रेंड, अस्करी को संभाल वाला क्षेत्र मिला था। वहीं बात करें फ्रेंड हिंदाल, तो हिंदाल को जो था वो मेवात का क्षेत्र मिला था। ठीक है, और यही जो फ्रेंड अगर हम बात करें हिंदाल की, तो फ्रेंड हिंदाल की जो, हिंदाल के जो आध्यात्मिक गुरु थे उन्हीं की पुत्री थी जिनका नाम था हमीदा बेगम। ठीक है, हमीदा बेगम जिनको हम मरियम आ, मरियम मक्कानी के भी नाम से जानते हैं, उन्हीं से विवाह हुमायूं ने किया था और उन्हीं से पुत्र अकबर पुत्र की जो प्राप्ति हुई थी उन्हीं से हुई थी। ठीक है, तो ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे हमारा नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा कि हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों की तिथि अनुसार सही क्रम अंकित करें, युद्ध स्थलों के नाम से नीचे अंकित करें। तो ठीक है, यहाँ पे देखिए फ्रेंड युद्ध स्थल दिए हैं हुमायूं के द्वारा जितने भी युद्ध लड़े गए हैं उनसे संबंधित युद्ध स्थल दिए हुए हैं, तो हमें उन्हें बताना है कि देखिए पहला क्या दिया है, चौसा, देवार, कन्नौज, सरहिंद, देवार, कन्नौज, चौसा, सरहिंद, सरहिंद, देवरा, या फिर चौसा कन्नौज, देवरा, चौसा, कन्नौज, सरहिंद। ये देखा जाए तो बिहार पीसीएस प्री 1996 में ये प्रश्न आया था। तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर है तो उसका करेक्ट आंसर फ्रेंड डी हो गया। ठीक है, हुमायूं जब बाब, बाबर की मृत्यु के बाद 1530 में जब बाबर की मृत्यु हो जाती है तो हुमायूं जो है वो मुगल बादशाह बनता है अगला, और फिर उसने कुछ उसके द्वारा कुछ विभिन्न अभियान किए गए, जिसमें पहला जो अभियान वो करता है वो देखा जाए हुमायूं के द्वारा तो प्रथम अभियान वो कालिंजर के विरुद्ध करता है। ठीक है, चूंकि यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है कालिंजर, तो यहाँ पे जो दूसरा अभियान करता है फ्रेंड जिसे हम देवरा का युद्ध कहते हैं या फिर देखा जाए तो दोहरिया का युद्ध कहते हैं। दोहरिया का युद्ध फ्रेंड ये लड़ता है 1532 में। ठीक है, कहीं कहीं पे 1531 भी दिया है। दोहरिया का युद्ध लड़ता है 1532 में, किसके विरुद्ध लड़ता है फ्रेंड? अफगानों के विरुद्ध लड़ता है। और अफगानों का नेतृत्व कौन करता है? महमूद लोदी। महमूद लोदी कौन है? इब्राहिम लोदी का भाई। इसको ये पराजित करता है, महमूद लोदी को पराजित करता है फ्रेंड। अफगानों से देखा जाए, अफगानों के साथ बाबर का भी अंतिम जो युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतीस घग्गर का युद्ध हुआ था, ध्यान रखिएगा जल और थल दोनों में लड़ा गया था। अफगान जो थे वो लगातार संघर्ष करते हैं मुगलों से। तो फिर उसके बाद देखा जाए तो ये 1532 में देवरा का युद्ध लड़ता है। फिर उसके बाद चौसा का युद्ध फ्रेंड कब लड़ता है? ये 1539 में लड़ता है। ठीक है, चौसा का युद्ध किसके विरुद्ध लड़ता है फ्रेंड? चौसा का युद्ध रहता है ये आपका देखा जाए तो एक अफगान सरदार रहता है जिसका नाम रहता है शेरशाह। ठीक है, फरीद नाम रहता है, बाद में वो शेरशाह बनता है। यही आगे चलकर द्वितीय अफगान वंश की स्थापना करेगा, सूरी वंश की स्थापना करेगा। तो 1500 यानी कि 1539 में चौसा के युद्ध में ये पराजित होता है। किससे पराजित होता है? शेरशाह से पराजित होता है। ठीक है, ये चौसा का फ्रेंड जो मैदान है, ये जो चौसा है ये कहाँ पे? गंगा और कामरा। ठीक है, गंगा और कर्मनाशा नदी के बीच में ये है चौसा का युद्ध जो हुआ था कर्मनाशा। इसी कर्मनाशा नदी के फ्रेंड में इसने कर्मनाशा नदी में कूद करके इसने अपनी जान बचाई थी। तो एक एक नाम है जिसका नाम है निज़ाम। ठीक है, निज़ाम नामक जो भिस्ती था, ठीक है, निज़ाम नामक भिस्ती ने इसकी जान बचाई थी। किसकी? हुमायूं की। और यही हुमायूं भिस्ती से मतलब निज़ाम से इतना प्रभावित हो जाता, जब जान बचाता तो उसको उपहार स्वरूप हुमायूं ने दिल्ली का एक दिन के लिए बादशाह बनाया था। ठीक है, और यही जब निज़ाम जो भिस्ती रहता है, भिस्ती फ्रेंड होते हैं जो नाव को खेदने वाले होते हैं उनको भिस्ती कहा जाता है। इसी भिस्ती ने जब जान बचाई तो उपहार स्वरूप हुमायूं ने भिस्ती को एक दिन का शासक बनाया था दिल्ली का। और इसी में जब एक दिन का शासक बनाया था तो इसी निज़ाम नामक भिस्ती ने चमड़े का सिक्का चलाया था। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, उसके बाद देखा जाए तो फिर वो आगे फिर कन्नौज, इसका पीछा पीछा करते जो शेरशाह रहता है वो पीछा पीछा करते हुमायूं के पीछे आता है। फिर कन्नौज का युद्ध होता है 1540 में। ठीक है, काफ़ी निर्णायक युद्ध होता है। इसी युद्ध के बाद जो मुगल सत्ता है वो कुछ समय के लिए दिल भारत की धरती से समाप्त हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे फिर द्वितीय अफगान वंश स्थापित होता है कन्नौज, जिसे हम बिलग्राम का युद्ध कहते हैं।
शेर शाह सूरी को हुमायूं ने बुरी तरह से पराजित किया और हुमायूं को लगभग पंद्रह वर्षों के लिए निष्कासित जीवन जीने के लिए मजबूर कर दिया किसने? शेरशाह ने। उसके बाद फ्रेंड देखा जाए 1555 की बात है, जब सूरी वंश जो है, द्वितीय अफगान वंश जब केंद्रीय सत्ता कमजोर होने लगती है, जिसका फायदा उठाता है कौन? हुमायूं, और पुनः वो भारत में वापसी करने का प्रयास करता है। इसी वापसी के क्रम में सरहिंद का युद्ध होता है फ्रेंड। सरहिंद का युद्ध में देखेंगे तो सूर वंश का शासक रहता है सिकंदर शाह, उस समय वो पंजाब वगैरह के क्षेत्र में रहता है। तो सरहिंद के युद्ध में देखा जाए 1555 में पराजित करता है कौन? हुमायूं, और फिर से दोबारा जो है दिल्ली की धरती पर, भारत की धरती पर मुगल सत्ता जो है वो स्थापित होती है। तो ये हमारा क्रम था, ठीक है, इसके युद्धों का। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा प्रश्न है, फरीद जो बाद में शेर शाह सूरी बना ने कहाँ से शिक्षा प्राप्त की थी? फ्रेंड आज की क्लास में जो है हम मुगल साम्राज्य के अंतर्गत जो हुमायूं है उसको भी सॉल्व कर रहे हैं, और साथ ही साथ हम जो सूरी वंश का संस्थापक शेर शाह सूरी से भी जितने प्रश्न आए थे उनको भी हम यहीं सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि यहाँ इससे जहाँ बहुत ज़्यादा प्रश्न नहीं बनते। प्रश्न जो बनेंगे फ्रेंड देखेंगे हम अकबर, अकबर के समय में अकबर से संबंधित, अकबर की नीतियों से संबंधित, अकबर के सारे जीवन से संबंधित जो प्रश्न बनेंगे वो वहाँ से काफ़ी ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फरीद पूछ रहा है, फरीद जो बाद में शेर शाह सूरी बना ने कहाँ से शिक्षा प्राप्त की थी? सहसाराम से। सहसाराम से, कहीं पे सासाराम भी इसको बोला जाता है फ्रेंड, सहसाराम को सासाराम भी बोला जाता है, ठीक है, जहाँ पे इसका मकबरा है। पटना, जौनपुर, लाहौर। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर है फ्रेंड सी, ठीक है, जौनपुर जिसे हम पूर्व का सिराज कहते हैं। सरकी वंश के समय में ये शिक्षा का महत्वपूर्ण केंद्र हुआ करता था, पूर्व का सिराज, ठीक है। सिराज एक ये मध्य, मध्य भारत का देखेंगे, सॉरी मध्य एशिया का एक क्षेत्र है जहाँ बहुत शिक्षा के लिए काफ़ी जाना जाता था, तो इसे पूर्व का सिराज कहा जाता है जौनपुर को। यहीं से इसने शेरशाह सूरी, ठीक है, जो फरीद इनके बचपन का नाम रहता है शेरशाह सूरी का, इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा जो है यहाँ से ग्रहण की थी। इनके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए फ्रेंड। शेरशाह सूरी के बारे में अगर हम बात करें तो इनका जो जन्म हुआ था वो 1472 में हुआ था। कानूनगो जो इतिहासकार हैं उनके हिसाब से इनका जन्म जो हुआ था वो 1486 में हुआ था, ठीक है। उनके, इनका जो जन्म हुआ था पंजाब में हुआ था, और इनके जो पिता थे जिनका नाम था हसन खां, ठीक है, शेरशाह सूरी यानी कि फरीद के जो पिता थे हसन खां, हसन खां जो थे वो सासाराम के छोटे से जागीरदार थे। और फिर उसके बाद इनके जो, इनके पिता ने चार शादियां की थी, ठीक है। तो जो बड़ी पत्नी थी उन्हीं से फरीद का जन्म हुआ था, यानी कि शेरशाह सूरी का जन्म हुआ था। तो हसन खां की जो बड़ी पत्नी थी, जो, जो पहली पत्नी थी उन्हीं से शेरशाह का जन्म हुआ था। और हसन खां की जो छोटी पत्नी थी, हसन खां का उनसे काफ़ी विशेष लगाव रहता था। वो छोटी पत्नी जो थी उन्हों वो हमेशा हसन खां को शेरशाह सूरी के खिलाफ यानी कि फरीद के खिलाफ भड़काया करती थी और काफ़ी ज़्यादा फरीद को कहा जाता था, ताने भी मारा करती थी। होता है ना, चार परिवार जहाँ रहेगा वहाँ पे तो कलह होगा ही, बर्तन है तो आवाज़ होगी ही वाली स्थिति थी, तो काफ़ी ताने वाने मारा करती थी।
कि तुम किसी योग्य नहीं हो, तुमको कुछ आता नहीं है, तुम ऐसे हो, तुम वैसे हो, और एक तरीके से जलन जैसी भावना रखती थी, जिससे तंग आकर के फरीद ने अपना घर छोड़ दिया और वो जौनपुर चले गए। जौनपुर में इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा ग्रहण किया और जौनपुर में इन्होंने अरबी और फारसी का गहन अध्ययन किया, ठीक है, अरबी और फारसी का इन्होंने काफ़ी गहन अध्ययन किया। और फिर कहा ऐसा जाता है कि ये काफ़ी ज़्यादा योग्य रहते हैं और कुछ उनके मित्रों ने, यानी कि हसन खां के मित्रों ने उनसे आके बोला कि यार तुम्हारा बेटा काफ़ी योग्य है, काफ़ी तारीफ़ें की, जिससे हसन खां काफ़ी प्रभावित होते हैं। और फिर अपने बेटे को, यानी कि जो इनका जो हसन जो फरीद है, उनको वापस बुलाते हैं और यहीं पे सासाराम में अपने जागीर का प्रबंधक बना देते हैं। देखिए यहीं से इनका अनुभव शुरू होता है। जब एक जागीर के प्रबंधक बनते हैं तो प्रशासनिक व्यवस्था को सीखने का क्रम जो है इनका यहाँ से शुरू होता है। फिर ये जागीर के प्रबंधक बना दिए जाते हैं। इनकी माँ का फिर से वही जलन, छोटी माँ का जलन होता है, पारिवारिक कलह होता है, भड़काना, इससे ये तंग हो जाते हैं। कौन? फरीद। फरीद तंग होकर के आप कहाँ चले जाते हैं फ्रेंड, अगर हम बात करें इसको हटा करके तो ये दक्षिण बिहार चले जाते हैं, ठीक है। दक्षिण बिहार की कहानी सुन लीजिए, थोड़ा सा थोड़ा सा स्टोरी मैं बता रही हूँ आपको। दक्षिण बिहार चले जाते हैं। दक्षिण बिहार का उस समय सूबेदार था, बिहार का प्रांत मुगलों के साम्राज्य में था, तो प्रांत था, सूबा था, तो सूबेदार था वहाँ का। कौन सा सूबेदार था फ्रेंड दक्षिणी बिहार में जो वहाँ का, तो बहार खान लोहानी था, ठीक है। बहार खान लोहानी के यहाँ चले जाते हैं। बहार खान लोहानी, ध्यान रखिएगा ये सब नाम, क्योंकि इन्होंने ही इनको शेर खां की उपाधि दी थी। बहार खान लोहानी क्या चले जाते हैं। बहार खान लोहानी का पुत्र है जिसका नाम है जमाल खां। जमाल खां को, जमाल खां का शिक्षक बना देते हैं लोहानी साहब किसको, फरीद को। उसके बाद कहा जाता है कि ये शिक्षक बन जाते हैं। यहाँ पे भी इन्होंने अपनी योग्यता को सिद्ध किया, काफ़ी ज़्यादा लोग इनसे प्रभावित होते हैं। लेकिन फ्रेंड जब आप योग्य होंगे तो सिर्फ आपसे प्रभावित होने वाले लोग ही नहीं होते, आपसे जलने वाले लोग भी बहुत होते हैं। तो जब इनसे, अब इनकी योग्यता को देख करके जो आसपास के सरदार थे वो उन्होंने बहार खान लोहानी को भड़काना शुरू कर दिया कि अरे कहीं ऐसा ना हो ये इतना योग्य है, कुछ दिन में तुमको हटा करके तुम्हारी पूरी जागीर ले ले, खुद ही सूबेदार बन जाए। इससे बहार खान लोहानी का कान भरना शुरू करते हैं। फिर ये यहाँ से तंग आकर के कहाँ चले जाते हैं, बाबर, ठीक है, बाबर के पास चले जाते हैं, मुगल सेना में ये चले जाते हैं, मुगल सैनिक बन जाते हैं। और फ्रेंड आपको अगर पता होगा 1528 का जो चंदेरी का युद्ध हुआ था, किसके खिलाफ बाबर ने लड़ा था, मेदिनी राय के खिलाफ। चंदेरी के युद्ध में मेदिनी राय के खिलाफ इन्होंने बाबर का साथ दिया था, किसने, फरीद ने, ठीक है, जिनको शेरशाह कहा जाता है। और फिर कहा जाता है चूंकि बाबर की नीति हमने आपको ऑलरेडी बताई, बाबर जो था वो एक तुर्की था और फिर उसके बाद बाबरों का, बाबर का जो था अफगान के प्रति नीति अच्छी नहीं थी, जिससे ये वहाँ से भी परेशान हो जाते बहुत ज़्यादा दिन, क्योंकि स्वयं तो ये अफगानी रहते हैं। तो फिर ये क्या करते हैं, ये फिर से लोहानी के पास चले आते हैं, लोहानी के ही समय में रहते हैं फ्रेंड। फिर लोहानी की मृत्यु हो जाती है, बहार खान लोहानी की मृत्यु हो जाती है। फिर बहार खान लोहानी की पत्नी दूदू बेगम ने इन्हें अपने पुत्र का संरक्षक नियुक्त कर देते हैं। यही कुछ इनकी स्टोरी रहती है, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि आगे आप रिलेट कर पाओगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित मध्ययुगीन शासकों में से कौन एक उच्च शिक्षित था? अभी हम लोगों ने बात किया अलाउद्दीन, सॉरी बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, इब्राहिम लोदी या शेरशाह। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर है डी, शेरशाह जो था वो काफ़ी उच्च शिक्षित था। शिक्षित होने के साथ साथ फ्रेंड अनुभवी था। देखिए इब्राहिम, अगर हम लोग मुगल शासक में पढ़ें तो मुगल अगर हम दिल्ली सल्तनत पढ़ें तो एमबीटी यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक भी बहुत ज़्यादा शिक्षित था। फ्रेंड मात्र शिक्षित हो जाना ही नहीं होता है, आप अपनी शिक्षा को किस तरीके से एग्जीक्यूट करते हैं, उसको किस तरीके से, जो चीज़ आपने सीखा उसको किस तरीके से क्रियान्वित करते हैं, ये बहुत मैटर करता है। शेर शाह सूरी उसमें का शासक था जो शिक्षित तो था ही, साथ ही साथ अपनी शिक्षा को किस तरीके से इस्तेमाल करना है, किस तरीके से क्रियान्वित करना है, इसको ये चीज़ बेहतर पता थी। क्यों? क्योंकि ये अनुभवी था। ठीक है, इसने बहुत जगह काम किया है अपने पिता के साथ लग करके, बाबर की सेना के साथ लग करके इसने अनुभव लिया है, इसलिए ये एक सफल प्रशासक भी रहता है। सफल शासक, सफल प्रशासक, ये दोनों में फ़र्क होता है और ये दोनों इसके अंदर था शेरशाह सूरी के अंदर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने पहले हजरत आला की उपाधि अपनाई और बाद में सुल्तान? तो पहले कौन हजरत आला बना और फिर उसने बाद में सुल्तान की उपाधि धारण की? बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी, शेर शाह सूरी या फिर इस्माइल इस्लाम इस्लाम शाह सूरी। ये बिहार PCS प्री 2000 में ये प्रश्न आया था फ्रेंड, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, शेरशाह सूरी ने सबसे पहले हजरत आला की उपाधि धारण की, फिर बाद में सुल्तान बनता है। देखिए फ्रेंड, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोगों ने, अगर हम लोग बात करें इसके बारे में तो आपको अच्छी तरह पता है, पहले इसके बचपन का नाम क्या था? फरीद था। ठीक है, फरीद जब ये दक्षिण बिहार चला जाता है और बहार खां लोहानी के साथ जब ये काम करता है, बहार खां लोहानी के पुत्र का शिक्षक रहता है, तो बहार खां लोहानी इसको एक बार शिकार पे ले जाता है। तो शिकार के दौरान इसने एक शेर को मारा था, तो बहार खां लोहानी तब प्रभावित होता है किसको शेर खां की उपाधि देता है। ठीक है, शेर खां की उपाधि किसने दिया? बहार खां लोहानी। पहले ये शेर खां है, फिर ये जब आगे बढ़ता है फ्रेंड, तो जब पंद्रह सौ उनतीस, देखिए देखिए फ्रेंड, जब पंद्रह सौ उनतीस की बात है, जब बहार खां लोहानी की मृत्यु हो जाती है और बहार खां लोहानी की पत्नी दूदू बेगम ने अपने पुत्र का संरक्षक नियुक्त किया था। किसको? जमाल खां इसका पुत्र रहता है, उसका संरक्षक दूदू बेगम ने नियुक्त किया था शेर शाह को, मतलब फरीद को। फिर जब दूदू बेगम की मृत्यु हो जाती है तो इसे दक्षिण बिहार को अपने अधिकार में ले लिया, अपना साम्राज्य, अपना एक तरीके से अपना क्षेत्र बना लिया, वहाँ का शासक बन जाता है। और जब शासक बनता है तो अपने क्षेत्र का विस्तार करता है। इसी क्रम में पंद्रह सौ उनतीस की बात है जब इसने बंगाल पर आक्रमण किया और बंगाल का शासक था फ्रेंड नुसरत खां। ठीक है, नुसरत खां, नुसरत खां वहाँ का शासक रहता है और उसको ये नुसरत शाह, फ्रेंड ध्यान रखिएगा या माफ़ करिएगा मुझे, ये नुसरत शाह रहता है। नुसरत शाह जो रहता है वो बंगाल का शासक रहता है और नुसरत शाह को पराजित करने के बाद फरीद ने कौन सी उपाधि धारण ली?
हजरत आला की उपाधि धारण की, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, हजरत आला की उपाधि पंद्रह में बंगाल के शासक को पराजित करने के बाद। उसके बाद देखा जाए तो फिर ये आगे बढ़ता है फ्रेंड, जब 1540 कन्नौज का युद्ध, जिसे हम बहुत निर्णायक युद्ध कहते हैं, कन्नौज जिसे हम बिलग्राम का युद्ध कहते हैं, हुमायूं को पराजित करता है। और हुमायूं को पराजित करने के बाद जो इसने उपाधि लिया था, उसके बाद सुल्तान आदिल की उपाधि। और ध्यान रखिएगा, ये जो शेर खां बनता है ना फ्रेंड, जब ये जो ये शेर शाह, शेर शाह की उपाधि भी ध्यान रखिएगा, जब ये पंद्रह सौ फिफ्टीन थर्टी नाइन की बात है, जब चौसा का युद्ध लड़ता है थर्टी नाइन में, फिफ्टीन थर्टी नाइन में जब ये चौसा का युद्ध लड़ता है और हुमायूं को पराजित करता है, तो उस समय इसने शेर शाह की उपाधि धारण की थी। और 1540 में जब ये हुमायूं को पराजित करता है, दिल्ली से मुगल सत्ता के समाप्त करके शेर शाह सूरी, सूरी वंश की स्थापना करता है, द्वितीय अफगान वंश की स्थापना करता है, तब इसने सुल्तान आदिल की उपाधि जो है इसने धारण किया था। किसने? शेर का। तो हमने बताया ना कैसे फरीद से ये शेर खां बना, शेर खां से किस तरीके से ये हज़रत आला की उपाधि लिया, हज़रत आला से किस तरीके से ये शेर शाह बना, फिर शेर शाह से किस तरीके से इसने सुल्तान आदिल की उपाधि धारण की, ये सीक्वेंस आपको पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। शेर शाह सूरी द्वारा किए गए सुधारों में निम्न सम्मिलित हैं राजस्व सुधार, प्रशासनिक सुधार, सैनिक सुधार, करेंसी प्रणाली में सुधार। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर जो है वो डी है, यानी कि शेरशाह सूरी ने राजस्व में भी सुधार किया, प्रशासनिक सुधार भी किए, सैनिक सुधार भी किया, करेंसी प्रणाली में भी सुधार किया। फ्रेंड बात करें राजस्व सुधार की, तो इसके क्या का जो राजस्व व्यवस्था था, जो लगान वसूली थी, वो थी रैयतवाड़ी व्यवस्था, ठीक है, रैयतवाड़ी व्यवस्था। और फ्रेंड बात बता दें शेरशाह सूरी की जो प्रशासनिक व्यवस्था थी वो देखें जो तो दिल्ली सल्तनत के समय से जो प्रशासनिक व्यवस्था चली आ रही थी उन्हीं को इसने आगे बढ़ाया, लेकिन कुछ सुधारों के साथ। देखिए एक अच्छा शासक वो होता है ना जो अपने पहले के शासक के भी कुछ अच्छी चीज़ों को लेता है और बुरी चीज़ों को साइड कर देता है, ठीक है। तो उसने क्या किया, जो दिल्ली सल्तनत के समय में जो प्रशासनिक व्यवस्था चली आ रही थी उसमें से इसने अच्छी अच्छी चीज़ों को लिया, यानी कि सुधार के साथ उसको अपने अपने साम्राज्य में लागू किया। तो रैयतवाड़ी व्यवस्था, इसकी राजस्व व्यवस्था, रैयत मतलब होता है फ्रेंड किसान, किसानों से प्रत्यक्ष एक लगान वसूल करता था। जो लगान था वो उपज की देखा जाए तो एक बटा तीन भाग ये लगान के रूप में लेता था और ये नगद भी लेता था और अनाज के रूप में लेता था, ठीक है, ये सारी चीज़ें ये लेता था। फिर उसके बाद देखा जाए तो ठीक है एक बटा तीन भाग, लेकिन अकाल के समय में ये किसानों को काफ़ी ज़्यादा वरीयता देता था, काफ़ी सहूलियत देता था। उस समय ये दो बट्टा पाँच भाग लगभग लेता था उपज का, क्योंकि ऐसा माना जाता था अगर आप किसान से बहुत ज़्यादा शक्ति करेंगे, किसान से अगर अकाल के समय में, आपत्ति के समय में उनसे लगान वसूल करेंगे तो किसान क्या है उस समय देखिए इतनी आबादी तो थी नहीं, ज़मीन ही थी चारों तरफ, तो वो क्या करते थे कि किसान जो है उस ज़मीन को छोड़ करके दूसरी ज़मीन की तरफ, दूसरे क्षेत्र की तरफ पलायन कर जाएंगे, तो इससे क्या है कृषि प्रभावित होती थी। और अगर कृषि प्रभावित होगी फ्रेंड तो राजा को लगान कहाँ से मिलेगा, उसका राजस्व कहाँ से उसको प्राप्ति होगी, इसलिए किसानों को काफ़ी ज़्यादा वरीयता देता था।
उनके आप जब अकाल की स्थिति में उनसे ज़्यादा बहुत शक्ति से लगान नहीं वसूला करता था, ठीक है। बात करें उसके प्रशासनिक सुधार की फ्रेंड, तो प्रशासनिक सुधार भी उसने बहुत सारे किए थे और उसके पास अनुभव बहुत था। चूँकि हमने आपको बताया ये जब इसके पिता थे, पिता के साथ ये एक तरीके से जागीर का प्रबंधक के रूप में कार्य किया था, तो जागीर का प्रबंधक के रूप में दौरान इसको प्रशासनिक की सारी चीज़ें, मतलब बहुत सारी चीज़ें पता चली बारीकी। जब ये बाबर के सैनिकों में जाकर के शामिल हुआ, बाबर की सेना में जाकर के शामिल हुआ, तो उसको मुगलों के जो प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में, मुगलों की बात करें तो सैनिक व्यवस्था के बारे में, मुगलों की वित्तीय व्यवस्था के बारे में इसको काफ़ी जानकारी हुई। तो इस तरीके से इसने बहुत सारे जो अनुभव के आधार पे इसने जो अपनी सत्ता को स्थापित जब किया, तो उस समय इसका जो प्रशासन था वो काफ़ी केंद्रीकृत सत्ता को इसने, इसको लगा कि हाँ इस समय अगर केंद्र जब तक मजबूत नहीं रहेगा, इतने बड़े साम्राज्य को संभालना जो है वो मुश्किल होगा, तो इसने एक कठोर केंद्रीकृत निरंकुश सत्ता इसने स्थापित किया और इसके जो पूरी शक्ति को अपने हाथ में केंद्रित किया। और फिर उसके बाद देखा जाए तो इसके जो मंत्री हुआ करते थे, मात्र सलाहकारी उनकी प्रवृत्ति हुआ करती थी, सिर्फ राजा को सलाह देते थे, राजा जो है मंत्रियों की सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं रहते थे। उसके बाद अगर हम बात करें फ्रेंड, तो इसका जो साम्राज्य था, अपने साम्राज्य को प्रशासन, जो साम्राज्य के प्रशासन को चलाने के लिए उनको क्या किया था, अपने साम्राज्य को इसने सरकारों में विभक्त किया था। सरकार जिसे हम प्रांत कहते हैं, ठीक है, प्रांत होता है। तो ये सैंतालीस जो था, 47 सरकारों में इसने अपने साम्राज्य को विभाजित किया था। ये बंगाल को छोड़ दीजिए फ्रेंड, ठीक है, बंगाल पे जब ये अधिकार करता है तो इट्स डिफरेंट, ठीक है। तो इसने अपने साम्राज्य को प्रत्येक सरकार में, ठीक है, एक सैनिक अधिकारी नियुक्त किया था। वो जो सैनिक अधिकारी था जिसको हम सिकदार कहते हैं, ठीक है, सिख मतलब कहीं कहीं पे सर फ्रेंड प्रांत भी होता है, उसका दार जो होता है, उसका जो प्रमुख होता था सिकदार, तो ठीक है, तो क्या होता था, सिकदार नियुक्त किया था वो व्यवस्था को चलाने के लिए। और ये जो सिकदार के नियंत्रण में सारी चीज़ें थी, और सिकदार को भी सहायता करने के लिए एक असैनिक अधिकारी नियुक्त किया था। और ये असैनिक अधिकारी कौन होते थे, जो अमीर बांग्ला, ठीक है। क्योंकि आप फ्रेंड जब बंगाल की भी बात करेंगे तो फ्रेंड बंगाल को जब इसने जीता तो बंगाल ऐसा देखिए, बंगाल का अगर हम भौगोलिक स्थिति देखें तो वो यहाँ दिल्ली है और यहाँ देखिए बंगाल है। काफ़ी ज़्यादा दूरी की वजह से बंगाल में अक्सर जो है स्थानीय शासकों के द्वारा विरोध कर दिया जाता था, विद्रोह कर दिया जाता था स्वयं को केंद्र से अलग करने के लिए। बंगाल अक्सर विद्रोहियों का केंद्र हुआ करता था। इसके इस इस विद्रोह को समाप्त करने के लिए इसने बंगाल में क्या किया, बंगाल को कई छोटे छोटे सरकारों में विभक्त कर दिया, यानी कि प्रांतों में विभक्त कर दिया। और फ्रेंड ध्यान रखिएगा, कहीं कहीं पे सोलह प्रांत लिखा है, कहीं कहीं पे सैंतालीस प्रांत लिखा है, यानी कि सरकारें। और इन सरकारों को चलाने के लिए इन सरकारों का जो प्रमुख हुआ करता था जिसे कहते थे शिकदार सिकदराना, ठीक है, सिकदार सिकदराना जो इसका प्रमुख हुआ करता था, इसको देखा करता था। और इनसे भी ऊपर जो है, इससे भी ऊपर एक अधिकारी नियुक्त करता था जिसका नाम था जो कि कौन होता था, अमीर बांग्ला जो होता था, वो इन सिकदारों के भी ऊपर रहता था, जो सारी चीज़ों का नियंत्रण किया करता था। तो इस तरीके से देखा जाए जो छोटी से छोटी इकाइयों के ऊपर एक शासक, एक प्रशासनिक इकाई पे, हर प्रशासनिक इकाई पे इसने एक अधिकारी को नियुक्त किया और इस तरीके से सारे चीज़ों पे नियंत्रण रखा करता था कौन, शेरशाह सूरी। सैनिक सुधार भी फ्रेंड, इसका जो सैनिक सुधार है वो बहुत ज़्यादा अलाउद्दीन खिलजी से संबंधित है, क्योंकि मैंने बताया ना मुगलों की बहुत, अरे ये मुग, जो दिल्ली सल्तनत के बहुत सारे शासकों की इसने चीज़ें ग्रहण किया था, जिसमें इसने अलाउद्दीन खिलजी का दाग प्रथा और दाग प्रथा हो गया, घोड़ों को दागने की प्रथा हो गया और सैनिकों को हुलिया लिखवाने की प्रथा, यानी कि जो बेईमानी को रोकने के लिए इसने हुलिया प्रथा लिखवाई और दाग, घोड़ों को दागने की प्रथा लिखवाई। और जब यही, जब जब वेतन लेने के लिए जब सैनिक आया करते थे तो उनको जो जो ऐसे प्रारंभ में जो उनका हुलिया लिखाया जाता था उनका पूरा नाप करके कि वही हैं, और फिर घोड़ों को जो घोड़े दागे हैं कि नहीं दगे हैं वही सारे हैं, तो ये राज्य के घोड़े हैं कि नहीं हैं वो दागने के आधार पर पता चलता था, तो इस सारे से वेतन देता था। देखिए जो सैनिकों को वेतन देता था ये नगद वेतन देता था, और फिर जो असैनिक होते थे उनको जागीर देता था, तो जागीर और जो नगद दोनों ही तरह का वेतन दिया करता था। करेंसी प्रणाली में सुधार इसने किया था। करेंसी प्रणाली के सुधार की फ्रेंड बात करें तो इसने क्या किया था, जो पुरानी जितनी भी मिश्रित जो मिश्रित धातु के सिक्के थे उनके स्थान पे इसने शुद्ध सोने के, चांदी के और आपके तांबे के सिक्के चलाए। चांदी के सिक्कों को रुपया कहा गया, तांबे के सिक्कों को दाम कहा गया, सोने के सिक्कों को दिनार कहा गया। सो ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसके बारे में भी, भी चर्चा करेंगे। तो इसने हर क्षेत्र में सुधार किया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। दिल्ली सल्तनत के प्रभाव के उपरांत किस शासक द्वारा स्वर्ण मुद्रा का सर्वप्रथम प्रचलन किया गया? तो दिल्ली सल्तनत के बाद किसने किया था फ्रेंड? ये हुमायूं के द्वारा सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रा का प्र-, प्रचलन किया गया। उसके बाद देखेंगे तो शेरशाह सूरी के द्वारा किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा, हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया? 1532 में, 1531 में, 1533 में या फिर 1536 में? तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1532 में। कहीं कहीं पे फ्रेंड जो सतीश चंद्रा जो पुस्तक है उसमें 1531 भी लिखा है, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर है 1532 में हुमायूं ने चुर्ग जो चुनार का दुर्ग है उस पर इसने आक्रमण किया था। लगभग चार महीने तक इस पर घेरा डाला था। उस समय चुनार के दुर्ग में देखा जाए तो फ्रेंड शेरशाह सूरी था, ठीक है। और चार, चार महीने तक घेरा डाला। शेरशाह सूरी ने कूटनीति चाल चली, ठीक है, और उसने क्या किया, शेरशाह ने हुमायूं की अधीनता को स्वीकार कर लिया और फिर हुमायूं वापस चला जाता है। और फिर देखा जाए शेरशाह सूरी ने अपने आप को इसी सब समयों का इस्तेमाल करता है स्वयं को शक्तिशाली बनाने में, ठीक है। आठ वर्षों तक शक्तिशाली बनता है और बाद में देखेंगे तो हुमायूं को देश निकाला कर देता है, बाहरी कर देता है, निष्कासित ही कर देता है, ठीक है। चुनार का दुर्ग फ्रेंड देखा जाए तो मिर्ज़ापुर में है और इसको हम कहते हैं पूर्व का प्रवेश द्वार कहा जाता है, ठीक है। चुनार मिर्ज़ापुर उत्तर प्रदेश में जो है।
और इसको हम कहते हैं, चुनार के दुर्ग को क्या कहते हैं? पूर्व का प्रवेश द्वार माना जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा प्रश्न की कि निम्नलिखित में से किसने अपने बादशाहपति के मकबरे का निर्माण करवाया था? शाह बेगम ने, हाजी बेगम ने, मुमताज महल बेगम ने या फिर नूरू निशा बेगम ने? तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी, हाजी बेगम, जो कि कौन थी? ये आपकी, ये हुमायूं की पत्नी थी हाजी बेगम। इन्होंने अपने पति का मकबरा बनवाया था। कहाँ पे बनवाया था? दिल्ली में बनवाया था, ठीक है। कब बनवाया था? 1569 में बनवाया था। किसके समय में बनवाया था? अकबर के समय में। तो ध्यान रखिएगा ये अकबर काल की प्रथम स्थापत्य है। ये भी पूछ सकता है फ्रेंड कि अकबर काल का जो प्रथम स्थापत्य है या अकबर के समय में प्रथम स्थापत्य कौन सा था? वो था हुमायूं का मकबरा। ये और इस मकबरे में अकबर का कोई योगदान नहीं था बनाने में, ये भी चीज़ ध्यान रखिएगा। ये अकबर कालीन जो है ये हुमायूं का मकबरा अकबर कालीन प्रथम स्थापत्य है। किसके द्वारा बनाया गया था? हाजी बेगम ने बनवाया था। इसका जो नक्शेदार कह लीजिए या फिर जो इसका वास्तुकार कह लीजिए, जो नक्शा था, जो एक ईरानी वास्तुकार था जिसका नाम था मिर्जा गियाल, ठीक है, मिर्जा गियाल। मिर्जा गियाल ने इसकी पूरा डिज़ाइन किया था इसको। और ये सफ़ेद यानी कि श्वेत संगमरमर से बना भारत का पहला गुंबद वाला मकबरा है और ये पहला मकबरा है जो चार दीवारी से घिरा हुआ है। तो ध्यान रखिएगा, पहली बात अकबर के समय का पहला स्थापत्य हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया? हाजी बेगम ने बनवाया। कौन था वास्तुकार? ईरान का वास्तुकार मिर्जा गियाल था। चूंकि इसने ये जो था ये दिल्ली का, ये हुमायूं, इसके बारे में बात करें तो ये सफ़ेद संगमरमर का बना भारत का पहला गुंबद वाला मकबरा है। और इसी के साथ साथ यह मकबरा जो है वो भारत का पहला मकबरा है जो चार दीवारी से घिरा हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि चांदी का सिक्का किसने शुरू किया? अकबर ने, शेरशाह सूरी ने, अलाउद्दीन खिलजी या फिर बख्तियार ने? तो फ्रेंड बख्तियार खिलजी ने। इसका करेक्ट आंसर है बी, यानी कि चांदी का सिक्का किससे शुरू किया फ्रेंड? ये हमने बताया ना, शेरशाह सूरी ने। इसने क्या किया था कि इसने मुद्रा प्रणाली में सुधार किया। पुरानी जो मुद्राएं थी, जो मिश्रित धातु की मुद्राएं थी, उनके स्थान पर शुद्ध धातु की मुद्राएं चलाए, जिसके अंतर्गत इसने चांदी का रुपया चलाया। और इसका वजन पूछता है फ्रेंड, ग्रेन पूछता है, ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा। चांदी का मुद्रा कब कितना कितने में था, कैसे था, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा शेरशाह सूरी। फ्रेंड इसके बारे में एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि कितने का ग्रीन था, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। देखिए कहीं कहीं पे चांदी के सिक्के को ना 178 और कहीं कहीं पे 180 ग्रेन लिखा है, ठीक है। तो ये चांदी का था जिसे हम रुपया कहते हैं, ठीक है।
और क्या था, एक जो कि तांबे का जो था वो दाम था जिस जो कि 380 ग्रेन का था, ठीक है। और वहीं बात करें सोने का जो सिक्का था जिसे दिनार कहा जाता था वो 167 ग्रेन का था, तो ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा, ठीक है, ग्रेन ध्यान रखिएगा। चलिए, शेरशाह के अंतर्गत तांबे के दाम और चांदी के रुपए की विनियमन जो दर थी वो कितनी थी, सोलह से एक, ठीक है, thirty two is to one, forty two is to one या फिर sixty four is to one. तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, सिक्सटी फोर जो अनुपात था चांदी के दाम का और रुपए के, चांदी के रुपए, चांदी, तांबे के दाम का और चांदी के रुपए का जो विनिमय दर थी वो sixty four is to one थी, ठीक है, सोलह अनुपात एक थी, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है शुद्ध चांदी का रुपए का आविष्कारक। देखिए अभी हमने बात किया कौन था, शेरशाह सूरी था। डायरेक्ट ऐसी चीज़ों पे डायरेक्ट आंसर पे आ जाते हैं। चांदी का रुपया चलाया, रुपए का जो प्रथम जो आविष्कारक भी माना जाता है वही किसे, शेरशाह को माना जाता है। कितने ग्रेन की थी, 178 ग्रेन की थी, ठीक है, कहीं कहीं पे 180 ग्रेन भी लिखा है, ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। चांदी का रुपया चलाया था किसने, शेरशाह ने। आगे बढ़ते हैं, आगे हमारा शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई आगरा में हुई, कालिंजर में हुई, रोहतास में हुई, सासाराम में हुई। तो फ्रेंड इसकी जो मृत्यु हुई थी वो कालिंजर किले का जब ये अभियान कर रहा था उसी के दौरान इसकी मृत्यु हुई थी। इसकी जो मृत्यु हुई कब हुई, 1545 में हुई। कालिंजर का अभियान किया था, कालिंजर का उस समय शासक फ्रेंड ध्यान रखिएगा वहाँ का जो शासक था कीरत सिंह था, ठीक है, कीरत सिंह था जो कालिंजर देखें तो ये वर्तमान में ये जो उत्तर प्रदेश का बांदा जिला है वहीं पे ये कालिंजर का किला था और ये सामरिक दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण था। और उससे भी इम्पॉर्टेंट ये था जो ये कीरत सिंह था ना, कीरत सिंह ने वो हुमायूं का एक मित्र था जिसका नाम था वीरभान, ठीक है, वीरभानु, वीर भानु को इसने शरण दे रखी थी, ठीक है। जब वीर भानु के काफ़ी ज़्यादा मित्रपूर्ण संबंध हुआ करते थे हुमायूं से और यही कीरत सिंह ने इसको शरण दे रखी थी। तो शेरशाह सूरी ने बोला कि तुम वीर भानु को हमारे हवाले कर दो, नहीं तो हम तुम्हारे पे आक्रमण करेंगे। कीरत सिंह ने मना कर दिया उसको हवाले करने से और फिर आक्रमण करता है। और इसी आक्रमण के दौरान कालिंजर के किले पर जब ये आक्रमण करता है तो एक उक्का, ये उक्का नामक ध्यान रखेगा, ये उक्का जो है प्रक्षेपास्त्र जो है, ये चीज़ ध्यान रखेगा, प्रक्षेपास्त्र जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये उक्का जो था, ये जो प्रक्षेपास्त्र है इससे इसने आक्रमण किया और ये आ, के समय और बारूद उसी को चलाते समय जो बारूद के ढेर पर क्या होती है, इसकी आग लग जाती है। इसके आसपास जो इसका जो रहा जहाँ ये खड़ा था, कौन ये शेरशाह सूरी, उसके आसपास बारूद रहती है, वहीं पे आग लग जाती है, उसी से इसकी मृत्यु हो जाती है। लेकिन ध्यान रखिएगा मरने से पहले जब इसके सैनिकों ने ये बता दिया इसको कि हाँ हमने कालिंजर का अभियान जो है, हमने कालिंजर को जीत लिया, उसके बाद ही इसकी मृत्यु होती है। तो इसके मरने से पहले इसके द्वारा कालिंजर कालिंजर विजय कर लिया गया था, ठीक है, कब, पंद्रह सौ की बात है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते नेक्स्ट है, मात्र एक मुट्ठी बाजरे के चक्कर में मैंने अपना साम्राज्य खो दिया, इस कथन को आप किस मध्यकालीन शासक से संबद्ध करेंगे? तो ये फ्रेंड किसने कहा था? अलाउद्दीन खिलजी ने, महमूद खिलजी ने, या फिर शेरशाह ने, या फिर औरंगजेब ने? तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर है शेरशाह, ठीक है। शेरशाह का ये वक्तव्य था किस समय का किया था? पंद्रह सौ फिफ्टीन हंड्रेड फोर्टी फोर की बात है। इसने मारवाड़ का, ठीक है, मारवाड़ के शासक, मारवाड़ पे इसने आक्रमण किया था मालदेव के विरुद्ध, ठीक है। मालदेव वहाँ का शासक था। अच्छा, मालदेव के विरुद्ध क्यों किया फ्रेंड? मालदेव के समय में ये कहा जाता है कि जब ये पंद्रह सौ, फिफ्टीन फोर्टी फोर की बात है, और जब इसने 1540 में जब कन्नौज या बिलग्राम के युद्ध में हुमायूं को पराजित कर दिया था और हुमायूं जब इधर उधर भटक रहा था, उस दौरान मालदेव ने हुमायूं का साथ दिया था। इस कारण से इसने मालदेव मारवाड़ पर इसने, मारवाड़ पर इसने आक्रमण किया था और एक युद्ध हुआ था जिसका नाम था गिरी सुलेम का युद्ध, ठीक है। ये चीज़ नाम ध्यान रखिएगा, कौन सा युद्ध हुआ था? गिरी सुलेम, गिरी सुलेम का युद्ध हुआ था। और इस युद्ध में कहा जाता है जैता और कुंपा जो कि नेतृत्व के नेतृत्व में राजपूतों ने कहा जाता है सूरी शासक शेरशाह सूरी के नाकों तले जो है एकदम दांत खट्टे कर दिए थे, इतना हालत ख़राब किया था। और फिर उसके बाद इसी युद्ध के बाद इस ये बोला शेरशाह ने कि मात्र एक मुट्ठी बाजरे के चक्कर में मैंने अपना पूरा साम्राज्य जो था वो खो सा दिया था, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। शेरशाह का मकबरा कहाँ है? सासाराम में, दिल्ली में, कालिंजर में या फिर सोनार गांव में है? तो ये फ्रेंड करेक्ट आंसर इसका ए सासाराम। सासाराम जो कि बिहार में देखा जाए तो बिहार में रोहतास में है जो सासाराम, ठीक है, रोहतास में है। और इसने अपने जीवन काल में ही अपने मकबरे का निर्माण करवा दिया था, ठीक है। और ये जो किस नदी के तट पे, ये सोन नदी के तट पे है, ये सोन नदी के तट पे है। और ये देखा जाए झीलों के बीच में है, चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ इसके मकबरा जो है बहुत खूबसूरत है। और जो अलेक्जेंडर कनिंघम थे, जो आपके देखा जाए कनिंघम थे, उन्होंने शेरशाह के मकबरे को क्या कहा है? शेरशाह के मकबरे को कहा है ताजमहल से भी ज़्यादा खूबसूरत शेरशाह का मकबरा है, किससे? कनिंघम ने कहा था, ठीक है। तो इसने अपने जीवन काल में अपना मकबरा बनवा दिया था। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस स्मारक का निर्माण शेरशाह ने करवाया था? दिल्ली के कुन्हा किला एक कुन्हा मस्जिद, जौनपुर की अटाला मस्जिद, गौर की बारह सोना मस्जिद, दिल्ली की कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद दिल्ली की कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था, ठीक है, ये चीज़ जाना। अटाला मस्जिद सरकी शासक ने बनाया था, ठीक है। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर है दिल्ली की किला एक कून्हा मस्जिद। देखिए जब हुमायूं जब शासक बनता है तो उसने दिल्ली में दीनपनाह नगर बनवाया था, ठीक है, दीनपनाह, दीनपनाह नगर के पुस्तकालय की सीढ़ियों से ही गिर करके देखा जाए तो कौन मर जाता है? हुमायूं, ठीक है, वहीं दीनपनाह नगर। दीनपनाह नगर को किसने तबाह नष्ट कर दिया था? किसने? शेरशाह सूरी ने। और इस दीनपनाह नगर में उसने पुराना किला बनवाया, ठीक है, दिल्ली का पुराना किला। इसी पुराने किले में इसने किला एक कून्हा जो है मस्जिद का 1542 में क्या किया? निर्माण करवाया, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा।
कहाँ पे? दिल्ली में। दिल्ली में कहाँ पे? दिन पनाह जो नगर बसाया था किसने? हुमायूं ने। उस नगर को समाप्त करके इसने एक पुराना किला बनाया। पुराना किला में इसने किला एक ऊना नामक मस्जिद का निर्माण करवाया किसने? शेरशाह सूरी ने। दिल्ली में पुराना किला के भवनों का निर्माण किसने करवाया? अभी हमने बात किया फिरोज तुगलक ने, इब्राहिम लोदी ने, शेरशाह ने या फिर बाबर ने। तो इसका करेक्ट आंसर है फिर शेरशाह। शेरशाह सूरी ने पुराने किले का निर्माण करा। इसी पुराने किले में देखा जाए तो आपका एक ये मस्जिद है, देखा जाए किला एक कुन्हा मस्जिद है। इसी पुराने किले में देखा जाए तो शेर मंडल भी है, ठीक है। शेर मंडल जो भवन है ये भी इसी पुराने किले में है, जो कि किसके द्वारा बनाया गया था? शेरशाह सूरी के द्वारा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा कृषकों की सहायता के लिए किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं कबूलियत, ठीक है, पट्टा और कबूलियत की व्यवस्था प्रारंभ किया था। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, प्रश्न लगातार पूछा गया है यूपीपीसीएस प्री 2008 में, यूपीपीसीएस मेन 2009 में, UPPSC special mains again 2004 में ये प्रश्न लगातार पूछा गया है। तो फ्रेंड पट्टा जो कि भूमि दी जाती थी, हम लोग आज भी कहते हैं ना पट्टे पे भूमि देना, यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं किराए पे भूमि देना। जिन किसानों के पास भूमि नहीं थी छिप की, उनको पट्टे पे भूमि देते थे। और उन पर जब भूमियों को जो एक्सेप्ट करता था जो किसान, किस पत्र के द्वारा? कबूलियत पत्र के द्वारा। तो ये व्यवस्था शेरशाह सूरी के द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है। तो ये क्या करता था कि कृषकों को से, जो सरकार की तरफ से जो भूमि दी जाती थी वो पट्टा दी जाती थी, और फिर वो जो पट्टे को जो वो, जो वो एक्सेप्ट करते थे वो किसान, तो किस पत्र के द्वारा? कबूलियत नामक पत्र के द्वारा उसको एक्सेप्ट करते थे। और इस पत्र में क्या लिखा रहता था? लगान की दर, यानी कि जब किसान को जब भूमि देंगे तो उससे लगान भी वसूलेंगे, तो सरकार के द्वारा उस पट्टे पर लगान की दर लिखी रहती थी कि तुमको कितना लगान देना है, और साथ ही साथ किसानों के कर्तव्य भी लिखे रहते थे कि उनका क्या उत्तरदायित्व है, ठीक है, उनके क्या क्या उत्तरदायित्व हैं, इस कबूलियत पत्र में ये सारी चीज़ें लिखी रहती थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने पूर्वी बंगाल से लेकर के पेशावर तक सड़क आज़म कहलाई जाने वाली सड़क बनवाया था? ठीक है, पूर्वी बंगाल से लेकर के पेशावर तक सड़क आज़म कहलाई जाने वाली सड़कें बनवाई। अकबर ने, जहांगीर ने, इस्लाम शाह ने या फिर शेरशाह ने? ये देखा जाए छत्तीसगढ़ पीसीएस प्री 2018 में ये प्रश्न आया था। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? शेरशाह, ठीक है, डी। शेरशाह ने देखा जाए तो बंगाल में, बंगाल से लेकर के पेशावर तक इसने सड़क आज़म जो है निर्माण करवाया। फ्रेंड इसके समय में देखा जाए चार प्रसिद्ध सड़क बनी थी, ठीक है, चार प्रसिद्ध सड़क। और इन्हीं सड़कों को फ्रेंड कानूनगो ने क्या कहा था, जब इन्हीं सड़कों पे ये सरायों का निर्माण करवाता, इन्हीं सरायों को कानूनगो ने साम्राज्य रूपी शरीर की धमनियां कहा था। तो देखिए ये जो आपके चार सड़कें जो बनी हैं, ये चार सड़कें कहाँ कहाँ ये जान लीजिए। पहली सड़क जो होगी वो बंगाल के सोनार गांव से लेकर के पंजाब के अटक तक, ठीक है। दूसरी सड़क जो होगी जो कि किससे है, जो कि बंगाल के सोनार गांव से लेकर के इसे पेशा और फिर पेशावर तक की जो सड़कें हैं या फिर हम पंजाब के अटक तक की जो सड़कें हैं उसको हम क्या कह रहे हैं, सड़क आज़म कह रहे हैं। इसी को प्राचीन काल में उत्तरापथ कहा जाता था। उत्तरापथ फ्रेंड, चंद्रगुप्त मौर्य के समय में ये उत्तरापथ का निर्माण कराया था, उत्तरापथ कहा जाता था। और इसी को आधुनिक समय में जब ऑकलैंड आता है, ऑकलैंड के समय में इसी उत्तरापथ को, इसी सड़क को पक्की सड़क के रूप में बदल दिया जाता है और इसको कहा जाता है जीटी रोड, ठीक है, ग्रैंड ट्रंक रोड इसी को कहा जाता है, सड़क के आजम को। दूसरी सड़क के बारे में देख लीजिए कौन सी है। दूसरी जो सड़क है जिसे हम आगरा से लेकर के बुरहानपुर तक है। तीसरी सड़क है आगरा से लेकर के चित्तौड़ तक है। और चौथी सड़क देखेंगे फ्रेंड तो लाहौर से लेकर के मुल्तान के बीच में ये पूरी सड़कें हैं। इन सड़कों पे इसने 1700 सराय बनाए थे, ठीक है। सराय वो होता है, होटल को कहते हैं, जो व्यापारी जो लोग हो गए हैं ये सारे लोग जाते थे तो रात हो जाती थी तो वहाँ रुकने के लिए एक सरायों का इसने निर्माण करवाया था। हर सराय जो थे प्रत्येक सराय आठ कोल आठ किलोमीटर की दूरी पे थे, या फिर इनको हम क्या कह सकते हैं दो कोस की दूरी पे थे। एक कोस का मतलब चार किलोमीटर दो कोस की दूरी पर हुआ करते थे। फ्रेंड ये जो सराय हुआ करते थे यहाँ पे जब व्यापारी लोग रुकते थे तो वो व्यापारियों के लिए व्यवस्थाएं थी, उनके घोड़ों को रखने के लिए व्यवस्थाएं होती थी, हिंदू और मुस्लिम के लिए अलग अलग व्यवस्थाएं, उनके किचन अलग हुआ करते थे, ये सारी व्यवस्थाएं करवाए थे। और फ्रेंड ध्यान रखिएगा, जब व्यापारीगण कहीं होंगे तो एक जगह रुकेंगे तो यही सोचेंगे कि चलो यहाँ से थोड़ा व्यापार भी कर लेते। तो जब वो रुकते थे तो उस क्षेत्र में क्या करते थे, व्यापार कर लेते थे। तो वो क्षेत्र जो था ना वहाँ पे व्यापार विकसित होने लगा। तो ये जो हाट वगैरह होते हैं ना, हाट मार्केट वगैरह लगती है, वो यहीं से होता है शुरुआत, ठीक है। हाट मार्केट का कॉन्सेप्ट यहाँ से आने लगा। उसके बाद देखेंगे तो जो सैनिक थे तो डाक व्यवस्था यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मजबूत हुई। इसके वजह से बहुत तेज़ी से जो पत्राचार का जो होता था एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र, काफ़ी तेज़ी से सैनिक जो होते थे एक सराय से दूसरे सराय, तो यहाँ पे इन सरायों में ना डाक व्यवस्था, इन सरायों के माध्यम से डाक व्यवस्था जो थी बहुत मजबूत हो गई। यही कारण है कि कानूनगों के द्वारा क्या कहा गया इन सरायों को कि ये जो सराय हैं वो साम्राज्य रूपी शरीर की धमनियाँ हैं। धमनियों से जैसे खून का प्रवाह होता है ना, उसी तरीके से इन सरायों के माध्यम से पूरा साम्राज्य जो है उसका संचालन प्रशासन होता था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारा शेर शाह का उत्तराधिकारी था सुजात खां, इस्लाम खां, इस्लाम शाह, फिरोज शाह, मोहम्मद शाह आदिल। M P P C S pre two thousand eighteen में ये प्रश्न आया था। तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, इस्लाम शाह जो था वो शेर शाह का उत्तराधिकारी था। फ्रेंड शेर शाह, इसकी मृत्यु हो गई 1545 में, ठीक है, मात्र पाँच वर्षों तक ही रहता है, पंद्रह वर्ष ही रहा है आपका सूरी वंश रहता है फ्रेंड 1540 से लेकर के 1555, मात्र 15 वर्ष का शासन। लेकिन सूरी वंश के अंतर्गत जो प्रशासनिक व्यवस्था थी वो आगे तक चलती रहती है, बहुत ही महत्वपूर्ण इनकी प्रशासनिक व्यवस्था थी। देखिए तो 1545 में जब शेरशाह की मृत्यु हो जाती है तो शेरशाह का छोटा पुत्र जिसका नाम था जलाल खां, ठीक है, जलाल खां जो है वो बैठता है गद्दी पर इस्लाम शाह के नाम से, ठीक है। कब तक बैठता है? 1545 से लेकर के 1553 तक। ये क्या है, 1545 से लेकर के 1553 तक जो है ये वहाँ का शासक रहता है, सूरी वंश का शासक रहता है। हाँ, ये उतना योग्य कह सकते हैं कि नहीं है जितना शेर शाह सूरी रहता है, लेकिन फिर भी ये काफ़ी योग्य शासक ही सिद्ध होता है। इसने जो सूरी वंश के संस्थापक शेर शाह सूरी के द्वारा स्थापित की गई व्यवस्थाओं को ये काफ़ी सुचारू रूप से चलाता है और काफ़ी सफल शासक सिद्ध होता है इस्लाम शाह। इस्लाम शाह की मृत्यु के बाद इसका बारह वर्षीय पुत्र जिसका नाम है फिरोज़, ठीक है, फिरोज़ शाह जो है वो गद्दी पर बैठता है, बारह वर्षीय पुत्र। लेकिन इसका मामा, फिरोज़ का मामा जिसका नाम है फ्रेंड देखे तो मुबारिज, ठीक है, मुबारिज खां। मुबारिज खां ने अपने भांजे, बारह वर्षीय भांजे जिसका नाम है फिरोज़ को हत्या कर देता है और स्वयं जो है सूर्यवंश की गद्दी पर बैठ जाता है। किस नाम से? आदिल शाह के नाम से, ठीक है। यही आदिल शाह जो है, आदिल शाह के नाम से गद्दी पर बैठता है। काफ़ी अयोग्य शासक रहता है, इसका नृत्य वगैरह में बड़ा मन लगता है। और जब अयोग्य शासक बैठेगा, केंद्रीय सत्ता कमजोर होगी, तो साम्राज्य जो है वो क्या हो जाएगा, विभक्त हो जाएगा। और इसी के समय में जो सूरी वंश है, जो सूरी साम्राज्य है, वो चार भागों में विभक्त हो गया। चार भागों में विभक्त हो गया। जो पंजाब वाला क्षेत्र है वहाँ पे सिकंदर शाह बैठ जाता है, सूर्यवंश का ही शासक है। इसी सिकंदर शाह को फ्रेंड पराजित करेगा कौन? जब हुमायूं आएगा। जब केंद्रीय सत्ता फ्रेंड कमज़ोर होती है, बार बार बताया है, इतिहास जो अपने आप को दोहराता है और यही होता है, एक बार केंद्रीय सत्ता कमज़ोर होगी, बाहरी आक्रमणकारी या कोई और आएगा, फिर एक बार केंद्रीकृत सत्ता को करेगा, ठीक है। देखिए अकबर, अकबर कमज़ोर होगा, अंग्रेज आएंगे, जब ये मुगल कमज़ोर होगा अंग्रेज आएंगे, इसी तरह इतिहास चलता रहा है। तो जब इसी आदिल शाह के समय में साम्राज्य जो है विभाजित हो जाता है चार भागों में, पंजाब के क्षेत्र में बैठता है कौन? सिकंदर शाह। इसी सिकंदर शाह को पराजित करता है कौन? सरहिंद के युद्ध में 1555 में कौन पराजित करेगा? हुमायूं पराजित करेगा। उसके पहले भी देखेंगे तो सिकंदर शाह का एक सेनापति रहता है तातर खां। तातर खां को उसने मई, मई, आ, मई में पराजित करता है। मच्छीवाड़ा का युद्ध, हाँ, मच्छीवाड़ा का जो युद्ध होता है मई में होता है। और मच्छीवाड़ा के युद्ध में सिकंदर शाह के जो वो रहता है सेनापति तातर खां को पराजित करता है हुमायूं। फिर आगे बढ़ता है और फिर उसके बाद डायरेक्ट सिकंदर शाह से युद्ध होता है बैरम खां के नेतृत्व में मुगलों सेना पे वो पराजित होता है। फिर पुनः क्या है, दिल्ली की गद्दी पर पुनः मुगल सत्ता स्थापित हो जाती है। वहीं बात करें दिल्ली आगरा वाले क्षेत्र में तो इब्राहिम शाह रहता है फ्रेंड, और आगरा से लेकर के बिहार वाले क्षेत्र में ये आदिल शाह जो रहता है शासक रहता है। उसके बाद बंगाल वाले क्षेत्र में महमूद शाह जो है, मोहम्मद शाह जो है वो शासक बनता है, ठीक है। तो ये सारे चार भागों में क्षेत्र जो है विभाजित हो जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि इन शासकों में से किसने अपनी सैन्य टुकड़ियों को 200, 200, 250, 500 की इकाइयों में विभाजित किया? बहलोल लोधी, सिकंदर लोधी, शेरशाह या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं जो है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये जो किया था, विभाजित जो किया था वो इस्लाम शाह ने किया था, ठीक है। इस्लाम शाह कौन है फ्रेंड? ये आपका इस्लाम शाह कौन है फ्रेंड? ये आ, उसका छोटा पुत्र है, शेरशाह का पुत्र है। और ये काफ़ी पता है ना कि ये भी योग्य शासक रहता है, ये भी काफ़ी सफल शासक सिद्ध होता है। तो इसने अपने सेना में महत्वपूर्ण सुधार किया और सेना में इसने श्रेणी प्रणाली का प्रचलन किया, ठीक है, प्रचलन किया शाह ने। और इस प्र, यही प्रणाली आगे जाकर के जब हम मुगल पढ़ेंगे तो अकबर के समय जो मनसबदारी व्यवस्था आती है तो मनसबदारी का आधार बनेगा यही जो श्रेणी जो प्रणाली की शुरुआत जो इस्लाम जो आपका इस्लाम शाह कर रहा है। इसने अपने जो अपने जो घुड़सवार थे उन घुड़सवार सेनाओं को इसने पचास में, ठीक है, सौ में, ठीक, सौ में, फिर दो सौ में, फिर दो सौ पचास में, ऐसे इसने क्या किया था, विभाजित कर दिया था। घोड़ जो घुड़सवारों की टुकड़ियों को इसने विभाजित कर दिया था, ठीक है। तो ये चीज़ था। तो इस तरीके से देखा जाए, इसके बाद देखा जाए तो इसकी जो द्वारा जो इसके द्वारा जो ये सेना में जो सुधार किया गया है उसमें सिकंदर शाह ने भी, जो ये सिकंदर शाह आता है, सिकंदर शाह के काल में भी जो है ये जो सुधार किया गया है वो लागू रहती है ये व्यवस्था, लेकिन ये सिकंदर शाह के समय नहीं, सिकंदर शाह ने इस्मा, इस्लाम शाह के द्वारा जो लागू की गई व्यवस्था को जारी रखता है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। और याद रखिएगा यहाँ पे फ्रेंड, यहाँ पे जो क्योंकि प्रश्न में यहाँ नहीं दिया इसलिए मैं बता दे रही हूँ कि चार प्रांतों में और मच्छीवाड़ा का युद्ध आपको पता होना चाहिए जो कि मई में हुआ था। कब हुआ था? 1555 में हुआ था, ठीक है, मई में। और फिर जून में हुआ था जो युद्ध हुआ था, कौन सा युद्ध हुआ था फ्रेंड मई जून में, वो हुआ था आपका सरहिंद का युद्ध, ठीक है, सरहिंद विजय, जिसके बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी चर्चा की हुई है सर, सरहिंद के विजय में, तो वो चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और सरहिंद के विजय में किसने किसको पराजित किया था? आ, मुगल की सेना थी, और मुगल की सेना का नेतृत्व कौन फ्रेंड कर रहा था? देखा जाए तो सरहिंद के विजय में मुगल की सेना का नेतृत्व बैरम खां कर रहा था, वही बैरम खां जो आगे चल करके अकबर का संरक्षक बनता है सरहिंद के विजय। और फिर उसके बाद बैरम खां नेतृत्व किया था। शासक कौन था फ्रेंड? शासक था, और किसके विरुद्ध किया था? वो आपका सूर्यवंश का शासक कौन था? आपका सिकंदर शाह। ये चीज़ क्योंकि सरहिंद का विजय जो थी वो काफ़ी निर्णायक युद्ध थी। पुनः जो है मुगल सत्ता स्थापित होती है दिल्ली की गद्दी पर, दिल्ली पर यानी कि उत्तर भारत पर। और फिर कुछ ही बाद यानी कि जून में सरहिंद का जो जनवरी में 1556 में हुमायूं की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। फिर अल्पवयस्क पुत्र जो कि अकबर दिल्ली की गद्दी पर बैठता है। तो ये चीज़ थी इंपॉर्टेंट सारी चीज़ें।
तो इस तरीके से हमने हुमायूं और शेरशाह सूरी से संबंधित जो भी प्रश्न पूछे गए उन सारे प्रश्नों को देखा, जहाँ से मुझे लग रहा था हाँ चीज़ें आपको थोड़ा और बता देनी चाहिए, जैसे कि अभी मैंने सरहिंद का युद्ध बताया, मच्छीवाड़ा का युद्ध बताया, यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए मैं थोड़ा सा उसको ज़्यादा ब्रीफ में ले गई, और वो जो साम्राज्य जो बट गए थे वो भी सारी चीज़ें। तो फ्रेंड इस तरीके से था। अब हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा अकबर। हम अकबर की शुरुआत करेंगे, अकबर से संबंधित जितने प्रश्न आते हैं उनको देखेंगे। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करना नहीं भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें शेयर करें। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye, have a good day, stay safe and stay happy.